Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं शादियों में खाए जाने वाला गाजर का हलवा। जी हाँ, बहुत टेस्टी लगता है वो गाजर का हलवा। इसे हम अपने घर पर आसानी से बना सकते हैं और होममेड खोए से ही बनाएंगे, जिसकी रेसिपी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो इसे बनाना बहुत आसान है, सिर्फ 20 मिनट, 20 मिनट में इसे हम बनाकर घर पर आराम से तैयार कर सकते हैं। यदि गेस्ट आने वाले हो ना तो 20 मिनट पहले इसे बनाकर तैयार कर लीजिए। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसे हम अपने घर पर आसानी से किस तरह से बनाएंगे। और इसका टेक्सचर देखिए और इसका कलर देखिए और इसका म-, मतलब कि देखते ही मुंह में पानी आ जाए, इस तरह का गाजर का हलवा हमारा बनकर तैयार होता है। ये देखिए कितना ज़बरदस्त हमारा गाजर का गर्मा गर्म हलवा तैयार है, जिसे हम गजरेला भी कहते हैं। तो इसी तरह का आप अगर घर पर बनाना चाहते हैं ना गाजर का हलवा, तो जिस तरह से मैंने बनाया ना उस तरह से बनाकर ज़रूर देखिए। तो ये देखिए वन के जी मैंने गाजर ली थी, जिसे मैंने अच्छी तरह से धो कर साफ करके चॉपर में चॉप किया है। मैंने ग्रेटर से ग्रेट नहीं किया, चॉपर में चॉप किया है। दो मिनट में एक के जी गाजर फटाफट चॉप हो गई है। ये देखिए इस तरह से। और इस तरह से बनता भी बहुत जल्दी है गाजर का हलवा। आप ग्रेटर से भी ग्रेट कर सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ी सी मेहनत ज़्यादा लगती है चॉपर को, चॉपर में चॉप करने से। तो गैस की फ्लेम ऑन करते हैं और बनाते हैं फटाफट शादियों वाला गाजर का हलवा। तो ये देखिए मैंने गैस की फ्लेम ऑन करके पैन रख दिया था, जिसमें मैंने सारी गाजर डाल दी हैं। और आपको मालूम ही है कि गाजर में काफ़ी मात्रा में पानी होता है, तो पहले हम पाँच मिनट इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर कवर करके गाजर को पकने देंगे। तो कवर कर देती हूँ मैं इसे। तो ये देखिए पाँच मिनट पूरे हो चुके हैं और गाजर हमारी बहुत सॉफ्ट हो चुकी है, ये देख ही रहे हैं आप। उसी पानी में, गाजर वाले पानी में ही ये गाजर हमारी काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है। तो अब हमें क्या करना है, अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार चीनी। एक कप चीनी मैं ले रही हूँ, ऐड कर देते हैं इस। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं चीनी। वैसे वन के जी गाजर में एक कप चीनी काफ़ी होती है, बाकी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब हम इसी चीनी के पानी में, यानी कि जब ये चीनी मेल्ट होगी तो इसमें से काफ़ी मात्रा में पानी निकलेगा, गाजर में भी से भी निकलेगा। तो अब इसी पानी में हम इस गाजर को अच्छी तरह से पकने देते हैं दस मिनट। दस मिनट इसे हम आराम से पकाएंगे और गाजर हमारी बहुत ज़बरदस्त सॉफ्ट हो जाएगी। तो पकने देते हैं गाजर को।
तो ये देखिए, बहुत अच्छी तरह से हमारी गाजर पक रही है। ये देखिए, अभी तो काफ़ी पानी है इसमें। देख ही रहे हैं आप, ये देखिए, क्योंकि चीनी मेल्ट हो गई है तो गाजर हमारी आराम से पक रही है। फ्लेम इसकी मैंने मीडियम की हुई है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है ना तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से अच्छी अच्छी सिंपल सिंपल वीडियोज़ मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। ये देखिए, पानी बिल्कुल सूख चुका है, अब इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, आप देख रहे हैं ना। तो 10 मिनट पूरे हो चुके हैं हमारी गाजर को पकते हुए। 5 मिनट हमने पहले पकाया था और 10 मिनट अब। तो मैंने इसमें हरी इलायची का पाउडर डाल दिया है, जो अभी अभी मैंने चकले के ऊपर बेलन के साथ अच्छी तरह से क्रश की है। तो बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इस तरह से, बिल्कुल फ्रेश हरी इलायची का पाउडर इसमें ऐड करो तो। और देखिए अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें ऐड करते हैं एक बड़ा चम्मच देसी घी। ये ऑप्शनल है, वैसे तो ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम खोया इसमें ऐड करने वाले हैं, पर देसी घी से इसमें थोड़ी शाइन आ जाती है। गाजर के हलवे में ना शाइन आ जाती है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। बाकी जो घी पसंद करते हैं वो दो चम्मच भी बड़े डाल सकते हैं, तीन भी डाल सकते हैं, ये भी आपके ऊपर है। लेकिन मैं एक चम्मच ही इसमें ऐड कर रही हूँ। ये देखिए कितना कलर चेंज हो गया है, शाइन आ गई है, आप देख ही रहे हैं गाजर के हलवे में। तो हमारा गाजर का हलवा अच्छी तरह से पक चुका है, बहुत ही बढ़िया। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारा होममेड खोया। तो खोए की रेसिपी आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बताया है और झटपट से ये भी बन जाता है। तीन, तीस से पैंतीस मिनट में हमारे घर में खोया आराम से तैयार हो जाता है। आप जब भी गाजर का हलवा बनाने लगे हो ना, तो एक दिन पहले अगर आपको इजी रहने के लिए एक दिन पहले आप खोया बनाकर तैयार कर लें, फ्रिज में रख दें और अगले दिन आप गाजर का हलवा बना लें। गेस्ट आने वाले हैं तो 20 मिनट में आपका गाजर का हलवा बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए खोया बहुत अच्छी तरह से मेल्ट हो गया है हलवे में, गाजर के हलवे में, और लुक देखिए कितना बढ़िया आ रहा है। तो साथ में ही मैं डाल रही हूँ इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स, जिसमें मैंने काजू और बादाम लिए हैं। आप पिस्ता भी ले सकते हैं, किशमिश भी ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद है आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो गाजर का हलवा हमारा शादियों वाला, जो शादियों में खाते हैं ना गाजर का हलवा, बिल्कुल तैयार है। आप देखिए आपके मुंह में पानी आ गया ना, और सिर्फ ये 20 मिनट लेता है हलवा बनने के लिए। तो हमारे ये हलवा बिल्कुल तैयार है। तो अब हमें करनी है इसकी प्लेटिंग, या करेंगे इसे सर्व। तो आप ये देखिए लुक देखिए इसका, वाह वाह क्या बात है, ज़बरदस्त हमारा गाजर का हलवा बनकर तैयार है। डालते हैं इसे एक बॉल में और 20 मिनट पूरे हो चुके हैं इसे मुझे बनाते हुए।
तो मैं आपको नज़दीक से इसका लुक दिखाऊँगी। ये देखिए, है ना ज़बरदस्त? आपका भी दिल करता होगा कि फटाफट हमें भी खाने को ये गाजर का हलवा मिल जाए, लेकिन आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, आपको ये बनाना पड़ेगा घर पर, तभी आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो अब इसे गार्निश मैंने कर दिया है काफ़ी सारे खोए के साथ, ड्राई फ्रूट के साथ। ऊपर मैंने इसे अच्छी तरह से सजा दिया और नीचे गर्मा गर्म गाजर का हलवा, वो भी शादियों वाला, और सिर्फ 20 मिनट में। ये देखिए, आहा क्या बात है। फटाफट बनाइए, झटपट से बनकर तैयार हो जाता है, समय इसमें ज़्यादा नहीं लगता। दूध वाला गाजर का हलवा भी मैंने अपने चैनल पर अपलोड किया है, आप देख सकते हैं। सिर्फ आपको करना क्या है, BK Kohli's kitchen लिखकर दूध वाला हलवा।